तो गाईज यह अडवी के पता है लेकिन इसको फेपचा बोलते हैं क्योंकि बिल्कुर रोल के तरह गुमा हुआ इसका बहुत अच्छा पकोरी बनता है तो यह गाउ का खेत का है तो इसी का मैं पकोरी बनाई हूँ और कैसे बनाई हूँ आप देखिए और इस अच्छी तरह जोड़ी हूँ पहले बहुत 4-5 पानी से खोल खोल के इसको सफाई से धोई हूँ फिर छनी में इसको रखके सारा पानी ने छोड़ ली हूँ इसको न करेंगे उटना ही अच्छा लेकिन चाकू से मोटा कट हूआ है थोड़ा वदराती से यह प्सुल बनाएंगे तो ऐसे पहर इसके अंदर ये चना के डाल हैं भिगू के रखी थी, उसके बाद उसके अंदर लाल मिर्च और पीस दी हूँ. मैं अच्छी तरह से भीगोने के बाद और इसके बाद इसके अंदर थोड़ी सी लासन अदरक का और हरी मिर्च का पाउडर डाली हूँ लासन अदरक का पेस्ट डाली हूँ दर दरा कुटा होई रहा और इस अच्छी तरह से महस ली हूँ महसने के बाद में और तरह माप कीज नहीं है तो आवाज पर ध्यान नहीं दीजिएगा तो यह मैं हरी मिर्च रखी हूं और हल्दी है मिर्ची पाड़र है नमक है अच्छी तरह से मैस ली और अगर अच्छी तरह से लस न ले तो थोड़ा से इसमें बेशन आप डाल सकते सूखा बेशन या चना के सत्तू या आर बेशन आप सिस्टार बना नहीं है और इसमें चना के साथ में आम के अचार पीस दीती वह दिखाई नहीं हूँ घट्टा के लिए अपनी मूद डाल सकते हैं तो इस खट्टा के लिए तक मूँमें कभी-कभी नोचने लगता है खुजली जैसा हो जाता है तो नहों इसे प